हेलो, तो कैसी चल रही है आप सबकी तैयारी, हमें ज़रूर बताना। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ इम्पोर्टेंट, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट ऐप के बारे में बताने जा रहा हूँ, जो कि प्ले स्टोर पर फ्री में अवेलेबल है। इस ऐप का नाम है डेल्टा क्विज़ ऐप। अगर आप अपना प्ले स्टोर पे सर्च करोगे डेल्टा क्विज़ लिख करके, तो मैं आपके सामने लाइव चेक कर रहा हूँ, तो इस तरह का आपको एक ऐप मिलेगा। आप सिंबल वगैरह देख लो, कोई बात नहीं। अगर आप यहाँ से ओपन नहीं कर पा रहे हो तो नीचे कमेंट और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। ये ऐप कैसा है, चलिए हम लोग ओपन करके लाइव देखते हैं। ठीक है, काफ़ी फास्ट है, स्मूथ है, यूज़र इंटरफेस इसका अच्छा है, क्लीन ऐप है, कम से कम यहाँ पर एड्स है। तो आप कोई भी स्टेट में रहते हो, सपोज़ करो आप यूपी में रहते हो या फिर आप बिहार में रहते हो, झारखंड में रहते हो, तो हर स्टेट का इम्पोर्टेंट स्पेसिफिक जी के अवेलेबल है। चलिए हम लोग देख लेते हैं बिहार का क्वेश्चन। ठीक है, कितने सारे लेवल हैं यहाँ पर, 18 लेवल है। अगर आप एक लेवल प्ले कर लेते हो तभी दूसरा लेवल ओपन होता है। तो हम लोग फर्स्ट लेवल को ओपन करते हैं। ठीक है, इसके क्वेश्चंस पढ़ते हैं। और यहाँ पर सबसे अच्छी बात है, यहाँ पर आप राइट आंसर करोगे तो टेन मार्क्स मिलेगा, अगर रॉन्ग करोगे तो मार्क्स कट भी होते हैं। बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो इसका राइट आंसर मुझे पता है क्योंकि मैं बार-बार इसको प्ले किया हूँ, तो राइट आंसर है श्री कृष्ण सिंह। देखते हैं इसको क्लिक करके, अगर आपका आंसर सही होगा तो ब्लू होगा और आंसर गलत होगा तो रेड कलर आ जाएगा। सेकंड क्वेश्चन पे मूव करते हैं। जयप्रकाश नारायण को कौन सी उपाधि दी गई थी? जयप्रकाश नारायण को तो आप जानते हो लोकमान्य तिलक जयप्रकाश नारायण को उपाधि दी गई थी। चेक करते हैं, ये गलत हो गया। ठीक है, जैसा कि मैं आपको बताया था, गलत पर अगर टिक करते हो तो वो रेड कलर का हो जाएगा और राइट पे तो ब्लू कलर का हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। निम्न में से किसे, किस जिले में बिहार का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? तो बिहार में एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? पश्चिमी चंपारण में। चेक करते हैं इसका answer, yes this is correct answer. तो इसी तरह से आप, मैं कुछ भी सॉल्व करते हुए अब फास्टली आके मूव करता हूँ। दस क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा थर्मल पावर प्लांट बिहार में स्थित नहीं है? मुझे इसका आंसर पता है, इसका राइट आंसर है औरैया, ये बिहार में नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंपारण में इंडिगो के, के किसानों की दशा की और गांधी जी का ध्यान किसने आकर्षित किया था? तो इसका राइट आंसर है राजकुमार शुक्ल। हम लोग पांच क्वेश्चन सॉल्व कर लिए। बिहार की स्थापना दिवस कब मनाई जाती है? तो 1912 में मनाई जाती है, की गई थी। बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो इसका नेतृत्व कुंवर सिंह ने किया था।
बिहार में कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन कहाँ रखा गया था? राइट आंसर है आपका, देखते हैं, पटना। बिहार के निम्न प्रशासनिक विभागीय जोड़ों में से किस जोड़े से गंगा नदी नहीं बहती है? तो राइट आंसर है आपका कोशी मगध। चेक करते हैं, यस राइट आंसर है ये। लास्ट क्वेश्चन, बिहार में तीन कटीय पद्धति में नील की खेती के लिए भूमि का कितना भाग अमानत रखा जाता था? इसका राइट आंसर है तीन बटा बीस। ओके, तो चेक करते हैं हमारा मार्क्स कितना आया। तो देखिए टोटल कितने क्वेश्चंस थे? टेन क्वेश्चंस थे। आउट ऑफ टेन क्वेश्चन आठ सही थे, दो गलत थे, ट्वेंटी परसेंट रॉन्ग। ठीक है, अब हम अपना रैंक भी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर रैंक देखिए, ठीक है, मेरा रैंक फोर है, सेवेंटी सिक्स मार्क्स आए। सुनील ठाकुर रैंक वन चल रहे हैं आज के दिन में, भास्कर रैंक टू हैं, सौरभ जोशी रैंक थ्री हैं। और मंथली हम लोग चेक करते हैं तो मंथली आज मैं काफ़ी दिन के बाद प्ले कर रहा हूँ, तो मैं अपना रैंक चेक करता हूँ कितना आया है। रैंक सेवनटीन पर हूँ और इसमें टॉप पे कौन चल रहे हैं? टॉप पे सुनील ठाकुर चल रहे हैं। ठीक है, ओके, थैंक यू. इस ऐप को आप डाउनलोड कर सकते हो, डाउनलोड करने का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और कमेंट में भी आपको मिल जाएगा।